CJI dy chandrachud के एक्शन लगातार आपको देखने को मिल रहे हैं और अभी हाल ही में CJI dy chandrachud के अध्यक्षता वाली कॉलेजियम कमेटी ने एक ऐसा फैसला लिया है जो कि केंद्र सरकार को चौंकाने वाला है, केंद्र सरकार के एक तरह से कहें तो उनके खिलाफ जाने वाला है। डीवाई चंद्रचूड़ का जो रवैया है काम करने का, वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करते हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं और न्यायपालिका, न्याय व्यवस्था का जो विश्वास लोगों में खो गया था उसको काफ़ी हद तक वापस लाने में कामयाब रहे हैं। आज देश के करोड़ों लोगों, लोग उनकी तरफ न्याय की दृष्टि से देखते हैं, उनको लगता है कि कोई हमें न्याय दे ना दे, लेकिन डीवाई चंद्रचूड़ साहब अगर वहाँ तक हमारी बात पहुँचेगी तो वहाँ से हमें इंसाफ या न्याय ज़रूर मिलेगा। फिलहाल ताज़ा मामला है supreme court के कॉलेजियम को लेकर के। हुआ यूँ कि पिछले कुछ दिनों से आप लोग देख रहे हैं कि supreme court जो है कॉलेजियम के तहत कुछ नाम सरकार को भेजता है, केंद्र सरकार को सिफारिश करता है कि इनको नियुक्त कर दिया जाए हाई कोर्ट के जजेस के रूप में, supreme court के जजेस के रूप में, और कहीं ना कहीं सरकार जो है उनको कभी लौटा देती है, कभी रोक लेती है इन फाइलों को, उन पर काम नहीं करती है। इसका नतीजा ये हो रहा है कि लगातार देश की अदालतों में जजेस की कमी होने की, पहले से ही जजेस की इतनी सारी कमी थी और लगातार कमी होती जा रही है, इसलिए कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है कि जो एक काम होता है अदालतों का वो कहीं ना कहीं लंबित हो रहा है, लटक रहा है, पेंडिंग हो रहा है। तो supreme court के CJI dy chandrachud की अध्यक्षता वाली जो कॉलेजियम कमेटी है उसने एक बहुत अनोखा फैसला लिया। उन्होंने मौन स्वीकृति लक्षणम जो एक लॉ है उसके तहत उन्होंने supreme court की कॉलेजियम समिति ने तीन जजेस की नियुक्ति कर दी और ये नियुक्ति जो है कहीं ना कहीं जो सरकार जो फैसले लेने में देरी कर रही है उसकी वजह से की गई है। सरकार के पास फाइलें पहुंचती हैं, फाइलें रखी रहती हैं, काम पेंडिंग होता है और ऐसे में मौन स्वीकृति लक्षणम जो एक लॉ है उस लॉ के तहत supreme court ने ये तीन नियुक्तियां जो की हैं, कहीं ना कहीं सरकार को भी, केंद्र सरकार को, मोदी सरकार को भी ये लग रहा होगा कि आखिर ये क्या हो चला है, क्योंकि ये पहली बार शायद मेरे ज्ञान में जितनी मैं समझता हूँ, मैं पहली बार इसको देख रहा हूँ कि पहली बार ऐसा हो रहा है। हो सकता है पहले कभी ऐसा हुआ हो, लेकिन ये पहली बार देख रहे हैं कि ऐसा हो रहा है, तो कहीं ना कहीं सरकार के माथे पर भी चिंता की लकीरें होंगी कि आखिर ये क्या होने वाला है। तो अभी ताज़ा इस मामले में supreme court ने जिन तीन जजेस की जो नियुक्ति की है इसमें, तो जो संस्कृत की ये लाइन है जिसका हवाला देकर नियुक्ति की गई, ये एक लॉ भी है supreme court का। इस लॉ के तहत जो है फाइल भेजी जाती है और सरकार जो है उसकी सिफारिश नहीं करती है, छः हफ्ते तक उस पर कुछ भी नहीं कहती है, ना हाँ कहती है ना ना कहती है, बैठ जाती है, कोई जवाब नहीं देती है। तो ये मान लिया जाता है इस नियम के तहत, ये मान लिया जाता है कि सरकार की मौन स्वीकृति है और जो है उसका नाम, जो भी जजेस होते हैं उनका नाम कॉलेजियम में आगे बढ़ा दिया जाता है नियुक्ति के लिए। तो ऐसी ही नियुक्ति के नाम जो तीन जो बढ़ाए गए हैं, इनका जो कॉलेजियम की जो समिति है उसके जो जस्टिस हैं कॉलेजियम के, जिन्होंने नाम को स्वीकृति दी है, वो हैं संजय के कौल और जस्टिस संजीव खन्ना। दो जजेस की ये कॉलेजियम कमेटी थी जिन्होंने नाम की सिफारिश की है। और जो जजेस की नियुक्ति की गई है उनमें है विश्वजीत पालित और सव्याची डी पुरकायस्थ, जिनको त्रिपुरा हाई कोर्ट में जज के रूप में नॉमिनेट किया गया है। और तीसरे जज हैं विमल कन्हैया व्यास सॉरी विमल कन्हैया लाल व्यास, जिनको कि गुजरात हाई कोर्ट में जज के तौर पर उनको नामित किया गया है, नॉमिनेट किया गया है। तो फिलहाल supreme court ने अपनी कॉलेजियम की जो पावर है उसका इस्तेमाल किया है और तीन जजों को नॉमिनेट कर दिया है कॉलेजियम के तहत। और इन तीन जजों की फाइल लंबे समय से सरकार रोके बैठी थी। तो मौन स्वीकृति लक्षणम जो एक लॉ है उसके तहत इनको कर दिया है। मौन स्वीकृति लक्षणम के बारे में मैं आपको थोड़ी सी एक चीज़ और बता दूं कि मौन स्वीकृति का जो लक्षण लक्षणम का जो लॉ है वो ये है कि इस प्रावधान के तहत एमओपी के पैरा नंबर चौदह में इसका जो लॉ है वो बताया गया है कि छः हफ्ते तक अगर कोई चीज़ ऐसी नहीं आती है, ना हाँ आती है ना ना आती है, तो कॉलेजियम की कमेटी इस पर एक्शन ले सकती है और ये मान लिया जाएगा कि सरकार की इसमें स्वीकृति है। फिलहाल सरकार की स्वीकृति नहीं आई, अभी तक पेंडिंग चल रही है, तो माना जा सकता है कि सरकार के पास समय नहीं है, माना जा सकता है कि सरकार इन नामों से खुश नहीं थी, माना जा सकता है कि कोई और वजह रही हो, या माना जा सकता है कि केंद्र सरकार जो है वो supreme court के जो जजेस जो डी वाई चंद्रचूड़ साहब के आने के बाद जो फॉर्म में आए हैं, जो वो लगातार काम कर रहे हैं, उनको अंदाज़ा नहीं था कि इस तरीके का भी कोई काम वो कर सकते हैं। उनको लगा होगा कि कहीं ना कहीं कि जब तक हम मंजूरी नहीं देंगे, जब तक हम इस नियुक्ति पर अंतिम मोहर नहीं लगा देंगे, तब तक इन जजेस की नियुक्ति नहीं हो पाएगी। लेकिन supreme court ने केंद्र सरकार को एक तरह से बताते हुए कि supreme court के पास जो विशेष अधिकार हैं, जो उनको उनकी जो विशेष जो पावर हैं, स्पेशल प्रोविजंस जो उनके पास हैं, उसके तहत इस नियुक्ति को करके उन्होंने supreme court ने केंद्र सरकार को एक अलर्ट दिया है, एक संदेश दे दिया है कि आप ये ना सोचें कि आप ही कुछ कर पाएंगे। supreme court के पास अपनी बहुत सारी पावर्स हैं। अगर आगे से ये देरी हुई तो हो सकता है कि supreme court में भी आपको इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलें, क्योंकि supreme court की भी आ, कुछ जजेस की फाइल हैं जिनको नॉमिनेट होना है supreme court में जज। supreme court के CJI जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ के अध्यक्षता में तीन बार लगभग उन लोगों के नाम केंद्र सरकार को जा चुके हैं और तीनों बार उन नामों पर केंद्र सरकार की तरफ से नो की मोहर लग के आई है, नहीं उन्होंने कहा केंद्र सरकार ने उन पर। तो हो सकता है आने वाले समय में दोबारा से उनके पास जाए और इस बार अगर केंद्र सरकार चूकी, उन्होंने फाइल रख ली और उस पर कोई यस और नो नहीं कहा, तो हो सकता है कि वो तीन जजेस भी आप supreme court में उनको उन लोगों को जजेस के रूप में देख पाएँ जो supreme court तीन बार उनके नामों को भेज चुका है। कुल मिलाकर के मामला जो भी है, supreme court ने लोगों में न्याय व्यवस्था के प्रति जो विश्वास था उसको गाढ़ा किया है, उसको अच्छा किया है, उसको दुरुस्त किया है, स्वस्थ किया है और केंद्र सरकार के लिए एक घंटी बजा दी है कि वो ये ना सोचें कि सारी पावर उनके पास है। भारत लोकतंत्र का देश है और भारत की जो चार जो मजबूत स्तंभ है, न्यायपालिका भी उनका एक स्तंभ है और न्यायपालिका ने अपना जो उसका विशेष अधिकार था उसका उपयोग करके जजेस की नियुक्ति कर दी है। तो केंद्र सरकार को भी आगे से इस पर सोचना होगा कि वो फाइलों को ना रोकें, जो भी उनको लगता है यस और नो उस पर ज़रूर बोलें, वरना supreme court अपना काम करने के लिए स्वतंत्र है। ये एक मैसेज supreme court ने यहाँ से दे दिया है। फिलहाल सरकार की मुश्किलें इस ऑर्डर के बाद बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं, क्योंकि सरकार जिस तरीके से काम करती है किसी का भी दखल उनको अपने काम में पसंद नहीं आता। इधर जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ साहब का रवैया भी बिल्कुल अलग है, उनको भी किसी का दखल जहाँ तक मैं समझता हूँ वो पसंद नहीं आता और वो बिल्कुल कानूनी तरीके से, बिल्कुल जेन्युइन तरीके से अपना काम करते हैं। उस बार भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, उनके इस काम को मैं दिल से सैल्यूट करता हूँ। आज के वीडियो में इतना ही। आप लोग बने रहें Chaudhari Legal Associate के साथ और आप लोग हमें हमारे दूसरे YouTube channel official Prateek Chaudhary पर भी subscribe करना ना भूलें और आप लोग हमें Facebook और Instagram पर भी follow और शेयर करना ना भूलें। आईडी सेम है Chaudhari Legal Associate. वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको अपने दोस्तों साथियों तक फॉरवर्ड अवश्य करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।